नमस्कार मैं हूँ कमल श्रीमाली आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत अभिनंदन हमारे चैनल में और ग्राओं के वक्री और मार्गी होने के रहिश्यों के इस एपिसोड में लगबर हर दूसरे व्यक्ति की जन कुली में एक या एक से अधिक ग्राओं का मतलब क्या हो सकता है आम तोर पर लोगों के मन में वक्री ग्राओं को लेकर कि धार्णा रहती है कि जीवन में परशानिया सूरू हो जाएंगे लेकिन साइद आपको ये पता नहीं होगा कि कुछ ग्राओं का वक्री होना जीवन में न सिर्फ खुशियां लाता है बलकि व्यक्ति को फाइनेंशली बहुत मजबूत बना देता है और उसकी spiritual improvement होती है spiritual progress होती है 2020 के मई माम में तीन ग्राओं वक्री होने वाले वक्री होने का अर्थ ये है कि ये ग्राओं अपनी स्वाभाविक चाल के विपरीच चलेंगे यानि उल्टी चाल से चलेंगे और ये तमाम राशियों को प्रभाविक करेंगे आईए सबसे पहले तो ये जानते है कि कब कौन सा ग्राओं वक्री होने वाला है 11 मई 2020 को शनी हो रहे हैं वक्री जो 122 दिन तक अर्था 29 सेप्टमबर तक रहेंगे वक्री इसमें दूसरा 13 मई को शुक्र हो जाएंगे वक्री जो 22 दिन तक अताथ 25 जून तक रहेंगे वक्री और अब बात करते हैं उस तीसरे ग्राओं की जो 14 मई को ब्रेस्पती हो जाएंगे वक्री और 121 दिन तक रहेंगे वक्री अतात 13 सितंबर तक ब्रेसपती ग्रह वक्री रहेंगे इसी एपिसोड में मैं आगे इन तीनों वक्री ग्रहों का क्या-क्या फल मिलने वाला है यह विशलेशन करूँगा तो सबसे पहले यह जान लेते हैं कि वक्री और मारगी ग्रह हैं क्या वक्री ग्रहों को लेकर के भिन-भिन जोतिशों के अलग-अलग मत हैं हर कोई व्यक्ति हर कोई जोतिशी अपने आप में स्वेम भू बगवान का अवतार है वो जो बोल देते हैं वो ही सही माना जाता है या हर व्यक्ति को सही मानना चाहिए मेरी ऐसी धारना है कि जो सही है उसको जान लीजे चाहिए वो नेगेटिव है और चाहिए वो पोजिटिव है सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव भजने से पॉजिटिव पॉजिटिव सुनने से पेट नहीं बरेगा या उस समस्या से निकलेंगे नहीं समस्या को जान लेने से समस्या के बारे में सही डंग से पता कर लेने से समस्या से निकला जा सकता है या उसके बारे में जानकर ही रख करके अपने आपको सेफ किया जा सकता है इस एपिसोड में वक्री और मारगी ग्रहों के बारे में ही बात करेंगे सबसे पहले यह जान लेते हैं कि वक्री ग्रह की परिवाशा क्या है सामन्य तौर पर कोई भी गरह जब अपनी सामनि दिशा की बजाए उल्टी दिशा में यानि विपृत दिशा में चलना सुरू कर देता है तो ऐसे गरह को या इस गती को वक्रगती कहा जाता है। लेकिन ये सही नहीं है। कोई भी ग्रह अपने परिभ्रमन पत पर कभी उल्टा या कभी पीछे की और नहीं चलता है। हम सभी जानते हैं कि सौर मंडल के सभी ग्रह प्रत्वी के सासा सूरी के चारों और गूमते हैं और साथी प्रत्य ग्रह भी अपने और्बिट या कक्षा में पत पर गूमता रहता है। सबी ग्राओं की एक निश्चित गति भी होती है और वे उसी के अनुसार पथ पर चलते रहते हैं लेकिन सांसारिक दस्तिकोंड से ऐसा लगता है जैसे प्रत्वी नहीं चल रही है और बाकी सबी केंदन के रूप में प्रत्वी के साथ साथ गूम रहे हैं उदान के तौर पर जब हम रेलगाडी में बैटे वे बाहर देखते हैं तो सारे पेड़ पोदे हमें पीछे जाते हुए चाहे वो मकान हो चाहे वो पेड़ पोदा हो चाहे वो बिजली का खंबा हो चाहे को मंदिर हो सब कुछ पीछे जाते हुए नजर आते हैं यह सिर्फ ए दूरी परिवर्थित होती रहती है वस्तुत कोई भी ग्रह कभी पीछे की और नहीं चलता यह भ्रह्मात्र है गूमती हुई प्रत्वी से ग्रह की दूरी तथा प्रत्वी और उस ग्रह की अपनी गतिके अंतिर के कारण ग्रहों का उल्टा चलना प्रतीत होता है किन्तु जोतिस सास्त्र के नुसार जन्म कालिन समय पर ग्राओं की ऐसी उल्टी गति के करण जीवन पर उनका प्रबाव सामाने से अलग होता है यह प्राकतिक नियम है कि कोई भी ग्रह जब सूर्य या प्रत्वी के तुलनात्मक निकट आ जाता है तो उसकी गति तेज हो जाती है और जब दूर हो जाता है तो उसकी गति धीमी होने लगती है धीमी हो जाती है जो तिस गरंतों का नुसार जब कोई गरह अपनी तेज गती के करण किसी अन्य गरह को पीछे छोड़ देता है तो उसे अतिचारी का जाता है जब कोई गरह अपनी धीमी गती करण पीछी के और खिसकता प्रतीत होता है तो उसे वक्री कहते है और जब गरह वापस आगे बढ़तावा प्रतीत होने लगता है तो उसे मारगी का आ जाता है, कभी-कभी कुछ समय के लिए स्थिर प्रतीत होता है, उसे अस्त का आ जाता है. अब उदान की रूप में समझाने का मैं प्रियास करता हूँ, यदि सनी अपनी सामनी गती से मकर रासी में ब्रवन कर रहे हैं, तो इसका अर्थ ये है कि सनी मकर रासी से कुम रासी की और जा रहे हैं, किन्तु वक्री होने की स्थिति में सनी मकर से धनू रासी के और चलना सु कर देंगे उसे मारगी कहा जाएगा अधिकतर मामलों में ग्रह के वक्री होने के स्तिती स्था नहीं आता किंतु उसके व्यवार में कुछ बदलाव अवश्य आ जाते हैं वक्री ग्राव कुंडली में जातक विसे इसके चरित्र निन्मान की क्रिया में सायक होते हैं जिस भाव और जिस रासी में वे वक्री होते हैं उस रासी और उस भाव से समधित फलाजेस में काफी कुछ परिवर्तन आ जाता है नव ग्राव में सूर्य तथा चन्दमा सामाने दिसा मे चलते हैं अताथ हमेशा वक्री ही रहते हैं और राव और केतु कोई गरह है नहीं सिरफ च्छायां मातर है हमने एक प्रकार से के स्केल बना दी है उसी स्केल के बीच में ही फल तता विवार सदा एक जैसे ही रते कभी भी उनमें पर dato नहीं आता है वक्री ग्राओं के सम्झ में जोतिस प्रकास्टत्व कि इस घृतकत ऑर सारावली ये बिजोतिस के ग्रंतें और मानेता प्राप्द ग्रंतें इनके अनुसार यदि सुब ग्र वक्री हो तो मनिश्यों को राज्य धन वेबव की प्राप्ति होती है कि तो यदि पाप ग्र वक्री हो तो धन यस प्रतिस्ता की हानी हो करके प्रतिकुल फलों की प्राप्ति की संभाव ना रहती है जन समय में वक्री ग्रह जब गोचरवस वक्री होता है तो वह सुबफल पदान करता है बसरते ऐसे जाता कि सुबदसा और अंतदसा चल रही हो वक्री ग्रह किसी कुणली विश्यस में सबाव से विप्रीत आचरण करते हैं किसी कुणली में सामनी रूप से सुबफल देने वाला ग्रह वक्री होने के स्थिति में असुबफल देना शुरू कर देता है या फिर अगर किसी कुणली में सामनी रूप से असुबफल देने व बाव भी उल्टा कर देता है अगर कोई ग्रह अपनी उच्च की रासी में इस्थित होने पर वक्री हो जाता है तो उसका फल अशुब हो जाता है तता यदि कोई ग्रह अपनी नीच की रासी में वक्री हो जाता है तो उसका फल सुब हो जाता है अब जो भी मैं में तीन ग्र वक्री हो रहे हैं उन सभी का मैं आपको विश्लेशन बता रहा हूं सबसे पहले ग्यारा मैं को शनी वक्री हो रहे हैं शनी का वक्री होना दुरगटना है और धनानी करवाता है वहीं वक्री शनी तनाव और संगर्स भी देता है मंद कती से चलने के कारणा धीमी कती से चलने के कारणा जब शनी वक्री होता है तो काम काज में मंदी उत्मन कर देता है और व्यक्ति से खूब मैनत करवाता है वक्री सनी के समयकाल में व्यक्ति की सोचने समझने की शक्ति बढ़ जाती है और वह अपने अच्छे बुरे कारियों का स्वैम निरेक्षन करने लगता है अताथ स्वैम को खोजने लगता है कहां सही और गहां गलत है यदि वक्री शनी आपके लिए सुबह तो आपको अपने कारेश यत्र में अपने वरकिंग एन्वार्मेंट में अपने केरियर में इंप्रूमेंट मिलेगा प्रोमोशन मिल सकता है वहीं असुब होने के स्थिति में जो भी काम काज आप करते हैं उसमें रुकावट आ सकती है आपको body pain हो सकता है, joints में pain हो सकता है, नौकरी में परेशानी हो सकती है, नौकरी छूट सकती है और इसके साथ साथ जो crude oil, koila, steel, lois से समधित, जो भी शेयर वाजान में काम करते हैं, उनके शेयरों में नुक्सान हो सकता है वक्री शनी, सिंग और धनूरासी में बहुत ज़्यादा प्रतिकुल प्रभाव देने वाले होते हैं आईए अब जानते हैं, मई में दूसरे नंबर पर जो ग्रह वक्री हो रहे हैं, तेरा मई को शुक्र वक्री हो रहे है शुक्र ग्रह का सीधा समंद्ध भूग और विलास से हैं, वक्री शुक्र का शुप रभाव देश की मैलाओं और आर्थिक स्थिती पर भी पड़ेगा, जिसके करण देश में मैलाओं के स्थिती मजबूत हो सकती है शुक्र के वक्री होने पर, इस्तियों के मन में दभी भावनाएं बहार आने लगती है पुरुसों की कुंड़ी में गोचर में शुक्र वक्री होने पर उनमें भोग सुकी इच्छाएं तीवर हो जाती है इस दोरान जो शराब का सेवन करते हैं वे अधिक नशा करने लगेंगे वे शराब का सेवन ज्यादा करने लगेंगे शुक्र जब वक्री होने के बाद में मारगी होता है तो पती पतने के बीच मद्बेद भी तुरंट मिड़ जाते हैं कोट कचेरी के मुकदमों का निप्टारा भी जल्दी होता है और तूटे समंद पूना जूड़ जाते हैं अब बात करते हैं मई में जो तीसरे नमबर पर ग्रह वक्री होने वाले हैं चौदा मई को ब्रेस्पती वक्री होने वाले हैं ब्रेस्पती का वक्री होना अत्यां सुप माना गया है इससे व्यक्ति का भागे चमकता है इस दोरण व्यक्ति अपने परिवार देश संतान की जिम्यदारियां और धरम के प्रति अधिक सम्विदल सील या अधिक चिंती तो करके सुब कारें में प्रवत हो जाता है सुब कारें में इन्वाल हो जाता है सुब कारें करने के और प्रेरीत हो जाता है ऐसे समयकाल में वो व्यक्ति और ज़्यादा मोटा पा गेन करेंगे और ज़्यादा वेट गेन कर सकते हैं उनको जरूर से ज़्यादा सावधा नहीं रखनी है और यह भी lockdown में तो हर कोई फैल ही रहा है क्योंकि काम काज करने के लिए कोई है नहीं हमने सरफ आरम पसंद सोचते हैं मानसिक रूप से सोचते हैं कल से exercise स्टार्ट करेंगे कल से मैनत करेंगे लेकिन होती नहीं है यह अलग बात है कि कुछ लोग health conscious हैं वो बहुत ज़्यादा अपने आप पर ध्यान रख रहे हैं लेकिन अल्टिमेटली ब्रेस्पति अपना काम करेगा आप exercise करेंग लोग हैं यह उसका फल आपको मिलेगा नहीं करेंगे तो वही ब्रेस्पति आपको और ज़्यादा वजंदार बना सकता है क्योंकि ब्रेस्पति इन नवग्रहों में सबसे porta है ब्रेस्पती जिस भाव में वकरी होता है उस भाव के फलादेस में अनुकूल पर्वेस्टन अ आने लगते हैं जब किसी की कुंडली के सेकंड आउस में अता दुत्य बाव में ब्रेस्पतिया करके वक्री होता है जैसा कि धनूरासी वालों के लिए हुआ है यह अपार धन संबदा प्रदान करेगा सिर्ज से कर्ज का बोज कम हो जाएगा या उतर जाएगा धन संचे होने के स्थिती होने लगेगी डूबावा पैसा वापस मिल सकता है नौकरी पैसा व्यक्तियों को प्रमोशन या वेतनवदी मिल सकती है ऑफकोर्स यह जो कुछ भी होगा लॉकडाउन खुलने के बाद में होगा नाइन ताउस में ब्रस्पति वक्री होने पर भाग्य उदय होत अपने जन्म स्थान की और बढ़ता है और संपति प्राप्त करता है यह स्थिति कुम्ब रासी वालें के लिए उत्मन होई है इस्तियों की कुणली में महिलाओं की कुणली में यदि वक्री ब्रस्पति हो तो उन्हें उची समय पर विवा सुक्की प्राप्ति होती है मेल हो चाहिए वो फीमेल हो ये था एपिसोड के ग्र वक्री और मारगी क्यों होते हैं या इनकी परिपासा क्या होती डेफिनेशन क्या हो सकते हैं कैसे समझ सकते हैं और मई मा में जो तीन ग्र वक्री हो रहे हैं उनका इंपेक्ट आप पर क्या पढ़ने वाला है मैंने तीनो इंवी ग्रह जो वक्री हो रहे हैं महीं 2020 में उन सभीस एपिसोड भी बनाए हैं रसिफल के जो की आपको समय समय पर देखने को मिलेंगे शनी का एपिसोड आप देख चुके हैं वक्री शनी का प्रतिगराशी पर इंपेक्ट पड़ना है वह आप देख चुके हैं एक दो दिन में शुक्र की रासी परुतन अता वक्री शुक्र का प्रतिग्रासी पर क्या इंपक्ट पढ़ने वाला है वह एपिसोड आप देखेंगे और उसके बाद में ब्रस्पती वक्री होने पर प्रतिग्रासी पर क्या इंपक्ट पढ़ेगा उसका एपिसोड भी देख लूटन नहीं लेता है वो सिर्फ और सिर्फ आपको ऐसा मैसूस हो रहा है कि वो दूर जा रहा है या धीरे होते हैं यह सिर्फ ऑप्टिकल ढ्रम है इसी लिए मैंने यह स्पेशल एपिसोड बनाया है और मुझे आसा है कि अब आपको समझ आ चुका होगा मारगी और वक्री क्या होता है और उनका इंपेक्ट प्रतिकरासी पर किस दंग से अलग अलग होता है मई 2020 में सिर्फ हमारी टेलिफॉनिक कंसल्टेंसी की सर्विसेज ही चालू है आप उसका फाइदा उठा सकते हैं हमारे जो वैट्सप नमबर आते हैं उस पर आप मैसेज कर सकते हैं उस मैसेज के तुरू हम आपको एक प्रोसेजर भजेंगे वो प्रोसेजर आप फॉलो कर लेंगे तो एक टाइम स्लोट बुक हो जाएगा आपकी जो भी जिग्यासा है जो भी आपके कोस्टन से अपनी कुंडली से सम्मंदित जो जनरल रासीपल है वो यूट्यूब पर आप देख सकते हैं बहुत से लोग फॉन करके सिर्फ यही बोल रहे हैं कि आपके मुह से सिर्फ और सिर्फ अपनी कुंडली के बारे में अपने प्रस्नों के बारे में अपनी जिग्यासा पूर्ति लिए सवाल करने हैं वो लोग संपर के स्थापित कर सकते हैं टाइम स्लोट बुक करेंगे उसके बाद आप और मैं सिर्फ आपकी कुंडली पर आपके प्रस्नों परीव इसलेशन करेंगे चर्चा करेंगे और जो भी उपाय होंगे मैं आपको बतलाऊंगा और आप तक वो उपाय संचार माद्यमों से घर बैटे वे पहुंचेंगे आप अपने घर बैटे वे टेलिफॉनी कंसल्टेंसी की माद्यम से अपनी समस्याओं का हल जान सकते हैं तो इस एपिसोड में बस इतना ही आग्या दीजिए इस एपिसोड को लाइक करना शेयर करना और जो भी आपको अच्छा लगा नहीं अच्छा लगा है जो भी आपके सुजाव हैं वो कमेंट में आप दे सकते हैं अच्छा लगा है तो जरूर शेयर करें नहीं अच्छा ल के रक्षा करें धन्यवाद